अगर इस 2024 में आप एक स्प्लीट एसी लेना चारे भूलतास कंपनी का तो इस मॉडल को बिल्कुल आपको लेना चाहिए क्योंकि इसमें मैंने नूटिस किया कि इसमें कंप्लेन जल्दी नहीं आता है और इसका कूलिंग को पर्फॉर्मेंस जो रहता है काफी बढ़ेना आता है यह एसी जो आपका है काफी बढ़िया क्वालिटी का आता है दूसर चीज आपको हर एक चीज कॉपर कपको देखने को मिल पाएगा चाहिए आपको कंडिंसर हो या फिर कूलिंग कर लो 100% कॉपर के साथ आपको देखने को मिल पाएगा इसके लाबावा इंडोज इनुट क असानी से यह कवर कर जाएगा आपका और कूलिंग परफॉर्वेंस काफी बढ़िया मुझे लगा है इस एसी का और कंप्लेंट जिस तरह से मैंने आपको इस्टार्टिंग में बता इसमें कंप्लेंट जल्दी नहीं आता है इंस्टाल से प्रोपर तरीका इसे होना दिखा देता हूं यहां पर फोर इस्टार रेटिंग यहां पर भी मेंसन किया वाता नॉर्मली मिडल में आपको भोल्टास लिका हुआ देखने को मिलेगा और लेफ सैट में आपको ए टाटा प्रोडर्ट देखने को मिल पाएगा और कोई भी बाल पर रखो भाई यह जो आपको लुकर डिजान है काफी बढ़ियां से मना देता है भाई यह एसी फोर इस्टार रेटिंग के साथ आपको देखने को मिल पाएगा तो मुझे यह काफी बढ़ियां चाहूंगा यह जो एसी है भाई यह आपका 2024 मॉडल नहीं है ठीक है यह आपका 2022 का मॉडल है 2022 का यह खराब है मॉडल ऐसा है कि भाई इसका कूलिंग प्रफार्मेंस को मुझे काफी बढ़ियां लगा इसी कारण से यह वीडियो मुझे बनाना पड़ रहा है तकि आप एसी अगर लेने चाहरे हो 2024 में तो भाई यह एसी को बहुत अराम सब ले सकते हो आपको ऑफ्राइन म काफी बढ़ी रहेगा अगर अब देख सकते हैं यहां पर बहुत अच्छे तरीका से यह डिजैन दिया है कंपणी ने और काम भी वर्क भी बहुत अच्छे तरीका से स्विंग करता है तो अंदर रहे कुछ लूट डेजैन अपने देख लिया और यहां पर सामने में हमें देखने देखने नहीं मिल पाता है यहां पर फिल्टर में आप लोग अभी नॉर्मली देखा ही दूंगा अब बैक सब्सक्राइब कुछ और भी चीज़ जो आप लोगो समझना जरूरी है कि यहां पर जो हम प्त्चेस करते हैं तो क्या हमें देखने को मिल पाता तो यहां काफी बढ़िया है कुलिंग पर हमें काफी बढ़िया लगता है ऑप्सन बहुत सारा इसमें डिस्प्ले भी हाइड अप कर सकते हो इसके लावा इसमें आपको स्विंग अलग अलग तरह का देखने को मिल पाता है इसक्रू अगर है कुज्जा है इंस्टारेशन के द्वार है यहां पर कुछे कूपर मगर अभी यहां पर मेंसन किया हुआ है नॉर्मली ऐसे वारेंटी के बाद अगर हम करें तो वनियस का वरेंटी आपको प्रोडर्ट कर देखने को मिल पाएगा इसे से में अब प्राइस का नॉर्मली हम लोग बात करेंगा तो इस तीस से से 38 हो सकता है 35-37 के बीच में यह इसी बिल्कुल असानी से आपको देखने को मिल पाएगा यह नॉर्मली ऑफ लाइन आप इसी वे में ले सकते है 2022 का माडर बोल करके फोर इस्टार रिटिंग के साथ में इस तरह का लूट डिजैन देखने को मिल पाएगा और जैसे का में अब बता है फिल्टर फिल्टर यहाँ पर आपको देखने को मिल पाएगा उपर के सेड में फिल्टर दे सकते हैं काफी बढ़िया फिल्टर है Surely आप इसको निकाल सकते हो पै-35-38 ऑर के बीच में यह सी आराम से आपको देखने को मिल पाए मौडल बगर यहां पर मेंसन किया गया है मौडल कौन सा है सिरियल कौन सा है यहां पर सारा चीज इंक्लूड किया है जिसे आप देख करके समझ पाओगे इसके लावा फ्रेंट में आप लोग बताना चाहूंगा इंडोर्यूट में बैक साड में कुछ चीजे होते हैं जो हमारा रहता है इसेय के बैक डास के लावा यहां यहां पर हम लोग सिस्टम है लेप साड में एक है, एक राइट साड में हमें लॉकिंग सिस्टम देखने को मिल पाता है, जिसमें हमारा इसी हैंग होता है, बैक साड के ड्रेन लैन है हमारा, जो के ड्रेन फ्रंट में भी एक रहता है, और बैक साड में गंदगी वगरा है, जानने से भी हलका फुल कोई इ द्रेट पाइब तो इस तरह से कुछ चीजे है जो आपको देखने को मिल पाता है एसी में इसके लावा फ्रेंड कुछ और भी चीजे मैं आप दिखाने जाओंगा यहां पर इंड्डू इनीट का मोटर वागर आपका फिटिंग देखने को मिल पाएगा गारायट सेड में प दे सकता है आपको 3-pin का टॉप अलएक से परचेस करना पड़ेगा एसी के साथ नहीं आता है अब बात कर लेते हम लेको और डूर्ड यूनिट का बेसिकली और डूर्ड यूनिट जो हमारा रहता है बहुत जादा इंपोर्टेंट होता है वह हमारा और डूर्ड यूनिट में ही फिटिंग होता चाहिए वह कंपेशन हो पीसी भी हो और डूर्ड यूनिट का मोटर यह में में जो चीज रहता है सारा हमारा और डूर्ड में ही इंकुलूड और गैस भी हमारा तो बाइस सबसे पहले तो बॉक्स ओपन कर चुके हम लोग यहां पर हमें पैप देखने को ही से पर्चेस करना पड़ता है लेकिन क्या है बहुत सारे ऐसी ऐसी एसे भी है जिसमें आपको पाइप देखने को मिल पाएगा इस माइजाश काफी बढिया लगा है पुराना मॉडल है लेकिन जब अध्यास आप लोगों डगता है इसी करद से मैं सज्जेस्ट कर रहे जा सकते हो इस AC में हर एक चीज आपको देखने को मिल पाता है बहुत सारा डिफरेंस आपको नहीं देखने को मिल पाता है लेकिन हाँ यह इसी काफी बढ़ी है बुल्टास काई एसी है ताटा का प्रोड़ेट है यहां पर आपको इस्टीगर है इसमें मौडल सिलर भी इसमे का करिशन होता है इसके लावा बैक सीर्ट में हमारा कंडेंसर है जो कि 100% कॉपर करिजर में आप लोग इसको अच्छा कवर हटा करके दिखा देता हूं कि इसáficा कंडेंसर यहां पर,idente कंप ने बनाया है और एक सेंसर है यहां पर लगभा है जो इम्बें तżyर आना जिन को से design के मामला में ये AC काफी बढ़िया है बाई इस AC को लगाने के बाद आपको ज्यादा निरास नहीं होना पड़ा है क्योंकि